हेलो एवरीवन तो आज हम बनाना सीखेंगे एक बहुत प्यारा सा वेलवेट का lehenga. ये बहुत हैवी होने वाला है क्योंकि इसमें मैंने सेवन मीटर्स टोटल जो उसमें कपड़ा यूज़ किया है। तो मेजरमेंट के लिए मैंने टॉप के लिए लिया है टू इंचेस और बॉटम के लिए लिया है टेन इंचेस। ये कली का साइज़ है। तो मैंने एग्जैक्टली इसमें कैलकुलेट नहीं किया है बट ओवरऑल मेरा कटने के बाद जो आया था वो थर्टी एट कलीज़ का lehenga था ये। तो वन बाय वन मैं सबकी मार्किंग कर लूँगी। मेरा स्ट्रेट डिज़ाइन में फैब्रिक है तो मैं इसको वन बाय वन ड्रॉ कर लूँगी। तो बॉटम के लिए मैंने आपको बताया मैंने टेन इंचेस लिया हुआ है और टॉप की कली की जो मेजरमेंट है उसके लिए लिया है मैंने टू इंचेस। तो मैं दोनों को मार्क करने के बाद एक दूसरे से जॉइंट कर दूँगी। आप भी वन बाय वन इसी तरीके से जॉइंट कर दीजिए। मैंने जॉइंट कर दिया है। अब मैं यहाँ से लूँगी टू इंचेस का मार्किंग और बॉटम से लूँगी मैं टेन इंचेस का मार्किंग, जो मेरे बॉटम कली का साइज़ होगा। ये मैंने टेन इंच पे मार्क कर दिया है। मार्क करने के बाद मैं इन दोनों को जॉइंट कर दूँगी। जॉइंट करने के बाद इसी तरीके से अगर आपके फैब्रिक में सिंगल डिज़ाइन बना हुआ है, एक ही तरीके का डिज़ाइन पूरे फैब्रिक पे बना हुआ है, तब आप वन बाय वन एक के बाद एक कली का पैटर्न निकाल सकते हो। अगर एक डिज़ाइन एक ही तरफ जा रहा है तब आपको स्ट्रेट स्ट्रेट में ही निकालना पड़ेगा, बट मेरा डिज़ाइन पूरा में सेम है तो मैं इसको वन बाय वन एक दूसरे से उल्टा सीधा निकाल सकती हूँ। तो इस तरीके से मैं सारी कलियों को जॉइंट कर दूँगी ड्रॉ करने के बाद। और कभी भी अगर आप कली को ड्रॉ करना स्टार्ट कर रहे हो तो कपड़ा फोल्ड जहाँ से होता है, एक ओपन साइड होगा उसका, एक क्लोज साइड होगा, तो क्लोज साइड से हमेशा हमेशा स्टार्ट करना है। कभी भी ओपन साइड से मत स्टार्ट करना, कली का फिर जो क्लोज एरिया होगा ना उसमें कपड़ा काफ़ी वेस्ट हो जाएगा आपका एंड पैटर्न भी अच्छे से नहीं निकलेगा। तो इसी तरीके से मैंने बॉटम का साइज़ और टॉप का साइज़ लेके पूरे पूरे फैब्रिक पे ड्रॉ कर लिया है। आप चाहे तो वन बाय वन भी निकाल सकते हो, बट मैंने सात मीटर के कपड़े को प्रॉपर फोल्ड कर लिया था। उसके बाद मैंने वन बाय वन इसमें ड्रॉ करना शुरू करा था। तो इस तरीके से मैंने ये देखिए, मैंने पूरा पूरे कपड़े पे अपने साइज़ के अकॉर्डिंग इसमें ड्रॉ कर लिया है। ऐसे ही ड्रॉ करते करते मैं फैब्रिक के आखिरी कोने पे पहुंच गई। अब ये मेरा जो मैंने अभी ड्रॉ किया टेन इंचेस का मार्जिन, ये मेरा लास्ट साइड था, यानी ओपन साइड का था। अब देखिए इसमें बहुत छोटा सा कपड़ा आपका वेस्ट होगा।
ड्रॉ करने के बाद हम इसको कट करेंगे। तो साइड के पैटर्न्स को ये मुझे ज़रूरत नहीं थी इसकी तो मैंने साइड के जो एक्स्ट्रा प्लेन फैब्रिक था मैंने उसको कट कर लिया है। दोनों साइड से कट करना है। आप चाहें तो आप इसको रख भी सकते हो, इसके ऊपर बॉर्डर लगा सकते हो, बट मुझे ये नहीं चाहिए था क्योंकि अगर मैं इसको रखूँगी तो बल्कीनेस बहुत आएगा, इसमें चुन्नट काफ़ी पड़ जाएंगे, तो मैं इसको दोनों को रिमूव कर दूँगी। दोनों साइड्स का मैं रिमूव करने के बाद एक एक कली को जिस एंगल से मैंने ड्रॉ किया था उसी एंगल से मैं इसको काट लूँगी वन बाय वन। आराम से काटिएगा। अगर आपका फैब्रिक वेलवेट है तो वेलवेट ज़्यादा भागता नहीं है, तो आप इसको बिना पिन के भी लगाए काट सकते। वेलवेट जो है वो थिक होता है तो इतना वो ज़्यादा भागता नहीं है, बट अगर आप सिल्क जॉर्जेट वगैरह पे काम कर रहे हो तो कट करने के टाइम पे ना वो थोड़ा सा इधर उधर होता है, तो वो ऐसी प्रॉब्लम ना हो तो उसके लिए आप हमेशा पिन का इस्तेमाल करो। आप पिन लगा के कट करो। थोड़ा सा टाइम टेकिंग है बट एग्जैक्टली सेम कली और हर मेजरमेंट आपका इक्वल हो हर कली का, उसके लिए आपको चाहिए कि आप उसको पिन लगा के कट करो। बट इसमें पिन की ज़रूरत नहीं है तो मैं एग्जैक्टली बिना पिन के काट रही हूँ। तो मैं इसे सारे को वन बाय वन कट कर लूँगी। कट करने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ कैसा लगेगा। कट करने के बाद ये कुछ इस तरीके से नज़र आएगा, जैसे मैंने काटा था उसी तरीके से प्लेस किया है। अब हम जाएंगे stitching पार्ट पर। तो आपको कली का टॉप हिस्सा लेना है और उसको वन बाय वन रख के सबको जोड़ लेना है। तो ये मैं कुछ हाफ इंचेस अंदर रख के मार्जिन इसको जॉइंट करूँगी। और हमेशा याद रखिए, कभी भी आप अगर कली जोड़ रहे हैं तो कली को कभी भी बॉटम के हिस्से से नहीं जोड़ना चाहिए। आपको हमेशा वेस्ट यानी कली का जो ऊपरी हिस्सा है उससे ही स्टार्ट करना है stitching करना। अगर आप बॉटम से शुरू करोगे तो आपके वेस्ट में हमेशा ऊपर नीचे का आ, कोई भी कली में देखना, आप हमेशा उसमें ऊपर नीचे, कोई कली ऊपर आएगी कोई कली नीचे आएगी, ये हमेशा होता ही होता है, चाहे आप कितना भी एग्जैक्ट मेजरमेंट से क्यों ना काटो। तो बेस्ट है कि आप इसको टॉप के हिस्से से ही जोड़िए। तो इसी तरीके से आप देखिए मैंने इसे टॉप के हिस्से से जोड़ा है, जिससे मेरा मेजरमेंट का जो साइज़ होगा वो सारी कलियों का इक्वल आएगा, मुझे कुछ भी एक्स्ट्रा कट नहीं करना पड़ेगा। तो ये देखिए मैंने टॉप के हिस्से को टॉप से रखा है और वन बाय वन कली को जोड़ लिया है। आप आराम आराम से इसको स्टिच करिए। स्टिच करने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कैसा लुक आएगा।
ये देखिए मेरा कली जोड़ने के बाद कुछ मेरा इस तरीके से लुक आया है। मैंने सारी कलियों को जोड़ दिया है। कली को जोड़ने कितना खूबसूरत घेरा आया है। तो लाइनिंग के लिए मैंने सेम ए लाइन स्कर्ट में एक प्लेन फैब्रिक पे मैंने कट कर लिया है। अब मैं बॉटम से इसमें ट्वेंटी इंचेस का मार्क करूँगी कैन कैन लगाने के लिए। जो कैन का इक्वल आप देखेंगे अगर आप जो मार्केट में कैन अवेलेबल होती है उसका साइज़ जो होता है वो फोर्टी इंचेस होता है। अगर आप उसको अगर आप उसको हाफ़ करेंगे तो उसका ट्वेंटी इंचेस होता है। तो हम ट्वेंटी इंचेस मार्क कर लेंगे। तो ये मैंने पूरे बॉटम फैब्रिक पे नीचे से मार्क किया है ट्वेंटी इंचेस। अब मैं इस पर वन बाय वन कैन लगा दूँगी। तो कैन का प्रोसेस मैं अभी नहीं दिखा पाऊँगी ताकि क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। मैं कैन लगाना आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगी कि मैंने कैन कैसे लगाया था और आप कैसे कैन लगा सकते हो। बट इतना ध्यान रखो, अगर आप सात मीटर का घेरा ले रहे हो बॉटम फैब्रिक का और अपर आपका आठ से दस मीटर का है, तब आप डबल, अगर आपको अच्छा वॉल्यूम चाहिए तो आप ना हमेशा कैन दस से बारह मीटर का यूज़ करो, तभी आपका वॉल्यूम क्रिएट हो पाएगा, वरना नहीं हो पाएगा। अब आप अपने अकॉर्डिंग एक प्यारी सी लेस ले सकते हो। तो ये देखिए मैंने एक प्यारा सा लेस लिया है, सेम कलर ब्लैक का ही है। बॉटम पे मैंने एक फैब्रिक अटैच किया है। अब मैं इसको अपने मेन फैब्रिक यानी मेन जो मैंने कलियों का एक घेरदार lehenga बनाया था उसमें बॉटम पे लगा दूँ। तो ये देखिए पहले मैंने इसमें लेस अटैच किया है, उसके बाद जो आपका बॉटम का जो मैंने लेस पे फैब्रिक लगाया है आप उसको फोल्ड करके दूसरी साइड लगाएंगे तो आपको कभी भी चुन्नट डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये देखिए मैंने उसमें ये मैं पहले उसमें बॉटम पे लेस लगाऊंगी। लेस लगाने के बाद आपको फोल्ड करना है, याद रखना है आपको जो मेन फैब्रिक है उस पर सबसे पहले लेस लगानी है और लेस पर जो आपने छोटा सा फैब्रिक अटैच किया होगा उतने इंच का वो आपको पीछे से फोल्ड करके लगाना है। वो मैं आपको दिखाती हूँ कैसे लगाना है। ये देखिए मैंने पीछे उसको फोल्ड कर लिया है। फोल्ड करने के बाद अब आप उसको फोल्ड करके आप इसको पीछे स्टिच कर दीजिए। इससे क्या होगा, आपका चुन्नट नहीं आएगा और बॉटम पे लेस जब भी आप यूज़ करो उसके पीछे ज़रूर लगाओ। दुपट्टे के लिए मैंने सेम लेस का यूज़ किया है, मोनो नेट लिया है सीक्वेंट बूटी के लिए। उसमें मैंने सेम बॉर्डर यूज़ किया है जैसे मैंने लहंगे पे यूज़ किया था, ताकि ये एक तरीके का कॉन्ट्रास्ट क्रिएट हो। कस्टमर को पिंक कलर का दुपट्टा चाहिए था तो मैंने इस पर पिंक कलर का दुपट्टा बनाया है। दुपट्टे पे भी आप सेम उसी प्रोसेस से लेस लगा लीजिए।
सो ये देखिए हमारा फाइनल लुक रेडी हो चुका है। प्लीज़ कमेंट में मुझे बताइए आपको ये lehenga कैसा लगा। ब्लाउज़ का ट्यूटोरियल मैं नेक्स्ट वीडियो में डाल दूँगी। अगर आपको हमारा ये लुक अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, हमें सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।